हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, जितने भी छात्र बोर्ड एग्ज़ाम देने जा रहे हैं उन सभी के लिए आज सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो निबंध है आपको बताने वाले हैं। सिर्फ आप इन तीनों निबंधों को तैयार करके चले जाइए, जैसे आतंकवाद का कारण एवं निवारण हो गया, या पर्यावरण प्रदूषण से संबंधित निबंध आ जाता है, या जनसंख्या से संबंधित निबंध आता है। तो आप सिर्फ इससे क्या करेंगे कि इन निबंधों को तैयार कर लीजिए। आप सभी को पर्यावरण प्रदूषण और जनसंख्या वृद्धि पर निबंध करा चुके हैं, अभी तक आप उसको नहीं देखे हैं तो जाके प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। आज आप सभी को आतंकवाद के कारण या निवारण क्या है इस पर निबंध करवाने वाले हैं। और जैसे यहाँ पे आप सभी को बताने वाले बोर्ड के एग्जाम में ऐसे ही लिख के चले आइएगा। यहाँ पे आप सभी को निबंध जो लिखना है आपको एकदम संक्षिप्त में कम शब्दों में यहाँ पे आप सभी को लिख के बताए हैं। बस आप इसको लास्ट तक देखे देख लीजिए, जिससे आप आतंकवाद पे यदि निबंध लिखने के लिए आ जाता है तो आप बोर्ड के एग्जाम में एग्जैक्ट लिख के चले आएंगे। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको लिखना कैसे रहता है, तो पहले यहाँ पे तो आप निबंध हेडिंग डाल लेंगे और यहाँ पे लिखेंगे आतंकवाद कारण एवं निवारण, मतलब आतंकवाद पे जो आपसे निबंध पूछेगा उसका यहाँ पे हेडिंग के तौर पर बना लेंगे। सबसे पहले आपको जब निबंध लिखना है तो सबसे पहले ध्यान देना है कि संकेत बिंदु लिख दीजिएगा। संकेत बिंदु का मतलब होता है कि कौन कौन से हेडिंग आप इस निबंध लिखते समय प्रयोग करने वाले हैं। तो देखिए पहले आतंकवाद क्या है, यानी सबसे पहले आपको बताना पड़ेगा आतंकवाद क्या है, आतंकवाद का प्रभाव क्या पड़ेगा, आतंकवाद का निवारण कैसे करेंगे, क्या आतंकवाद का समाधान संभव है, आतंकवाद विरोधी दिवस कब मनाया जाता है, निष्कर्ष। इसके बारे में मुख्य जो पॉइंट होता है आप हेडिंग बना लेंगे, यही हो जाएगा आपका संकेत बिंदु। और प्रत्येक जो यहाँ लिखे इसके बारे में दो दो तीन तीन पॉइंट आप लिखेंगे। देखिए कैसे लिखेंगे, बहुत संक्षिप्त में लिखे हैं फ्रेंड्स, सिर्फ आप इसे देखिए और अपने कॉपी पे एक बार सिर्फ लिख लेंगे ना तो आपको लिखते लिखते ये निबंध याद हो जाएगा। ठीक है, इतना संक्षिप्त में इतना सरल भाषा में लिखा गया है। पहला देखिए यहाँ पे आप हेडिंग बनाएंगे आतंकवाद क्या है। जैसे लिखें इसी तरह आप एक बार सिर्फ कॉपी पे लिख लीजिए, जैसे ही लिखेंगे आप सभी को ये निबंध उसी समय याद हो जाएगा। ठीक है, देखिए लिखेंगे आतंकवाद एक ऐसी समस्या है जिसमें संगठित या असंगठित सदस्य हिंसा करते हैं ताकि वे अपने राजनैतिक, सामाजिक, धार्मिक या आत्मघात उद्देश्यों को पूरा कर सके। देखिए आतंकवाद क्या है, तो आप सभी को पता है कि पाकिस्तान देश के द्वारा भारत पे या कहीं भी उसमें जो ऐसे सदस्य होते हैं जो राजनैतिक या आत्मघाती या उनको इन सभी से मतलब नहीं होता है, वो बस क्या करते हैं कि जो बेकसूर बेकसूर जो लोग होते हैं उन पे वो बमबारी करके उनका हत्या करते रहते हैं। तो ऐसे लोगों को क्या कहते हैं कि वो आतंकवादी है, जो कि इसको अपने शब्दों में यहाँ पे बस सजा के लिख देना है, ठीक है। देखिए अगला हेडिंग जो बनाएंगे और कैसे लिखेंगे, जैसे लिखें इसी तरह कॉपी आपके बोर्ड के एग्जाम में मिलेगा और इसी तरह आप बोर्ड के एग्जाम में कॉपी पे लिखिएगा। अगला हेडिंग बनाएंगे आतंकवाद का क्या कारण है। यहाँ लिखेंगे आतंकवाद का कारण क्या है। देखिए आतंकवाद का मेन कारण है कि लोग में अशिक्षित होते हैं, जिसके कारण वो क्या होते हैं कि आतंकवाद की ओर बढ़ जाते हैं। यहाँ पे देखिए लिखेंगे आतंकवाद के कारण विभिन्न हो सकते हैं। क्या क्या हो सकते हैं, जैसे कि राजनैतिक, सामाजिक और आर्थिक असमानता, धार्मिक और जातिगत विवाद और भ्रष्टाचार, ये आतंकवाद के क्या होते हैं, कारण होते हैं। फिर अगला हेडिंग बनाएंगे आतंकवाद के प्रभाव क्या होते हैं, इसके बारे में लिखेंगे। देखिए यहाँ पे लिखिए आतंकवाद के प्रभाव शामिल सुरक्षा समस्या, आर्थिक हानि, समाज में दुर्भावना शामिल हो सकते हैं। ये बस एक एक लाइन, दो दो लाइन लिखना रहता है। आप जितना अधिक से अधिक हो सके उतना अधिक से अधिक हेडिंग बनाने का प्रयास कीजिए। उसमें आप कम लिखेगा चलेगा, लेकिन अधिक से अधिक हेडिंग लिखने का प्रयास कीजिएगा। अगला हेडिंग बनाएंगे आतंकवाद का आप निवारण कैसे कर सकते हैं। तो आतंकवाद का निवारण कैसे करेंगे, तो आतंकवाद को निवारण करने के लिए जो लोग हैं उन्हें शिक्षा प्राप्त करने के अग्रसर करें और आतंकवाद के बारे में उनके लाभ और हानि के बारे में बताएं। लाभ तो होता नहीं कोई, हानि के बारे में बताएं कि आप आतंकवादी बनते हैं तो उससे क्या-क्या दुष्प्रभाव होता है, ये सभी बारे में आपको बताना रहता है। देखिए आतंकवाद का निवारण क्या है, आतंकवाद के निवारण के उपाय में शिक्षा, समाज और आर्थिक सुधार करना चाहिए, आपको सुरक्षा सुदृढ़ करना चाहिए, ये आतंकवाद के निवारण है। अगला हेडिंग देखिए आप बनाएंगे उसे लिखेंगे, बहुत कम शब्दों में लिखे हैं फ्रेंड्स। यदि आप किताब में चले जाएंगे तो बहुत अधिक शब्दों में लिखे लिखा मिलेगा, जिसे आप याद करने में भी प्रॉब्लम होगा। लेकिन आपको जहाँ यहाँ पे जो बताएं बस इसे आप देख लेंगे तो आप आसानी से याद कर सकते हैं। अगला हेडिंग बनाएं, क्या आतंकवाद का समाधान संभव है? तो हाँ संभव है। कैसे? सभी को शिक्षित बना दें, ठीक है, समाज में सुधार करें, ये क्या हो जाएगा, आतंकवाद अपने आप दूर हो जाएगा। जैसे देखिए, हाँ आतंकवाद का समाधान संभव है, लेकिन यह कठिन प्रक्रिया है जो सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक क्या करना है, आर्थिक विकास में क्या करना है, आवश्यकता है, मतलब सुधार करना आवश्यकता है। अगला हेडिंग देखिए कितना संक्षिप्त में लिखा गया है, आतंकवाद विरोधी दिवस कब मनाया जाता है? तो आतंकवाद जो विरोधी दिवस जो होता है इक्कीस मई, मई को आतंकवाद दिवस मनाया जाता है। फिर इसके बाद आपका इसका निष्कर्ष कैसे करेंगे, निष्कर्ष जो करना है वही चीज़ लिखना है कि सभी को क्या करना है, उस मतलब कि जो यहाँ पे लिखे हैं इसका निष्कर्ष क्या निकल रहा है आपको बताना है। तो देखिए आतंकवाद एक भयानक समस्या है, ठीक है, आप सभी को पता है कि सबसे बड़ी समस्या क्या है, आतंकवाद है, ठीक है। जिसे क्या होता है कि आतंकवादी लोग जो होते हैं क्या करते हैं, कहीं पे जो जुलूस हो रहा है वहाँ पे बम फोड़ देंगे, बहुत बेकसूर जो लोग होते हैं मारे जाते हैं। तो उसका निष्कर्ष क्या करेंगे, आतंकवाद एक भयानक समस्या है जिसे समाज और सरकार को मिलकर समाधान करना होगा।
शिक्षा, सामाजिक सुधार करना चाहिए, सुरक्षा और सहयोग से हम इस महामारी से निपट सकते हैं। बस इतना लिख के चले आइएगा। पूरा टोटल सात नंबर का प्रश्न है तो सात नंबर मिलेगा, नौ नंबर का प्रश्न है तो नौ नंबर एकदम मिल जाता है। जैसे लिखे हैं इसी तरह आप अधिक से अधिक हेडिंग डालने का प्रयास कीजिए। दो दो लाइन लिखिए लेकिन अधिक से अधिक हेडिंग लिखिए, और जब लिखते हैं तो इसके बीच में एक एक दो दो लाइन गैप दे के ही अगला हेडिंग डाला कीजिए, जिससे काफ़ी देखने में स्वच्छ एवं सुंदर लगे। स्वच्छ एवं सुंदर लगेगा तो एग्जामिनर जो उस पर देखता है तो उसे देख के तुरंत नंबर दे के आगे बढ़ जाता है। ठीक है, तो इस निबंध को आप एक बार मेरे कहने से आप इसे रफ पे या कॉपी पे लिख लीजिए। लिखते ही आपको ये जो होता है आपको याद हो जाएगा। इसके पहले यदि आप सभी लोग जैसे पर्यावरण प्रदूषण हुआ, जनसंख्या, इन सभी पे निबंध अभी तक नहीं देखे तो इसी तरह संक्षिप्त में लिखे हैं, प्लेलिस्ट से जाके देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।